Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel shyna Goyal पर। सो फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव इन एजुकेशन का जो टॉपिक है growth and development, उसके कुछ जो सब टॉपिक्स हैं वो डिस्कस करने वाले हैं इसी सेशन में। That is the basic concept of growth and development, difference क्या है दोनों में और Domains of development क्या है उसकी फर्दर जो एक्सप्लेनेशन है, then finally the stages of development. तो इस सेशन में हम ये चार जो टॉपिक्स हैं ये डिस्कस करने वाले हैं। और देखिए मैं इसको आपको पॉइंट्स में समझाऊंगी, पॉइंट्स में एक्सप्लेन करूंगी, वो पॉइंट्स को आपने हेडिंग बनाकर पेपर में उसी तरह से एक्सप्लेन कर कराना है इन रिटर्न, ठीक है। तो, अ, फ्रेंड्स इस सेशन को कंप्लीट देखेगा, बहुत हेल्पफुल होने वाला है एंड I am sure कि आपके 100% कॉन्सेप्ट क्लैरिफिकेशन हो जाएगी इस सेशन को देखने के बाद related to growth and development. तो आप खुद से भी बनाकर लिख कर आ सकते हैं क्वेश्चन अगर आपको कोई भी टेढ़ा मेढ़ा भी आ गया पेपर में। So friends, let's begin with the session now. So friends, growth and development ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ी सी डिस्कशन करते हैं कि जो भी पर्सन इस दुनिया में आता है क्या वो स्टैटिक होता है या डायनामिक होता है। दो वर्ड्स हैं हमारे पास, first is static and second is dynamic. Static मतलब स्थिर रहना, जहां पर वो है वहीं रहेगा, चाहे हम उसकी development की बात करें, उसकी growth की बात करें, ठीक है, वो कितना बड़ा हो रहा है या फिर उसके दिमाग का जो, अ, विकास है वो हो रहा है या फिर वो बढ़ता है। डायनामिक मीन्स जो चेंज होता है, स्टैटिक मीन्स स्थिर रहना, डायनामिक मीन्स चेंज आना। क्लियर? तो हमें पता है कि चाहे बच्चा किसी भी एज में है तो उसका चाहे हम मेंटल स्टेटस की बात करें, माइंड की बात करें, फिजिकली उसके रिलेटेड हम बात करें, क्लियर, तो वो सारी चीज़ें क्या होती हैं, बढ़ती हैं, इम्प्रूव होती हैं। क्लियर, एक सिस्टमैटिक वे से वो इम्प्रूव होती हैं। लाइक अगर हम हाइट की बात करें सबसे पहले, है ना, हाइट की बात कर लीजिए, वेट की बात कर लीजिए, तो हाइट क्या है? ऐसे तो नहीं है कि आज आपकी हाइट 5 फुट है तो कल आपकी हाइट कितनी हो जाएगी, 4 फुट 9 इंच। क्या ऐसे हो सकता है? नहीं हो सकता। तो ये क्या है, प्रोग्रेसिव चेंज होगी, एक सिस्टमैटिक चेंज होगी। क्लियर? सो उसी तरह से अगर हम बात करें अब growth and development की, तो एक ओवरव्यू देखिए, development क्या होता है, ओवरऑल एस्पेक्ट, यानी कि एक पर्सन कंप्लीटली डेवलप कर रहा है हर तरह से, चाहे वो शारीरिक तरीके से हो, मानसिक हो, ठीक है, फिजिकल, फिजिकल, मेंटल, इमोशनल, किसी भी तरह से हो, चाहे हम सोसाइटी में रहते हैं, सोशल development हो, तो ये सारी जो चीज़ें होती हैं that is development. Growth क्या है, ये कंप्लीट जो हमने बॉक्स बनाया ना, इसको हम बोलेंगे development. Development एक पर्सन की किन किन एरियाज में होती है वो सारी इसके अंदर आ जाएंगी। क्लियर? वो हम इस वीडियो में कंप्लीट डिस्कस करेंगे तो आपको ये क्लियर होगा। तो इसमें जो ये फिजिकल development है, हम इसको क्या बोलते हैं, growth.
समझ में आ गई ये चीज़? यानी कि growth क्या है, पार्ट है development का। कौन सा पार्ट है? That is physical development. जो पर्सन फिजिकली, जो भी पर्सन में चेंजेस आती हैं, growth होती है, क्लियर, उसको हम क्या बोलते हैं? Growth. This is clear. तो अब देखिए, सबसे पहले तो हम क्या कहते हैं कि जो भी चेंजेस आती हैं वो हमें क्या होती हैं? सिस्टमैटिक। सेकंड, प्रोग्रेसिव चेंजेस होती हैं। प्रोग्रेशन, प्रोग्रेशन की तरफ हमारी जो चेंजेस है वो बढ़ती हैं, हम इम्प्रूव होते हैं दिन ब दिन। क्लियर। अब थोड़ा सा इनमें जो डिफरेंस है growth and development में, हम वो देख लेते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये, बस आप इसको समझ के सुनते जाइए और इसको पढ़ते जाइए तो आपको कंसेप्ट बिल्कुल अपने माइंड में ही बिल्कुल फिट हो जाएगा। तो growth के बारे में हमने क्या बात की थी, जो चीज़ें हम मेजर कर सकते हैं या फिर जिनको हम फिजिकल एस्पेक्ट से देख सकते हैं, तो इसको हम बोलेंगे क्वांटिटेटिव। Growth क्या है? क्वांटिटेटिव। लेकिन development क्या है? क्वालिटेटिव प्लस क्वांटिटेटिव। अब क्वालिटेटिव किस तरह से है? अगर हमारे माइंड में इम्प्रूवमेंट हो रही है, ठीक है, हमारे मेंटल थॉट्स में, अब हम देखिए हर क्लास में आगे आगे बढ़ते जाते हैं तो हमारा जो प्रॉब्लम सॉल्व करने का तरीका है, हमारा इंटेलेक्चुअल development वो बहुत ज़्यादा होता है ना। तो as we are growing in age, ठीक है, जिस जिस तरह से हमारी एज बढ़ती जाती है तो हमारी development की क्वालिटी जो है, क्लियर, वो भी बढ़ती जाती है। तो क्वालिटेटिव development भी होती है और क्वांटिटेटिव भी होती है। क्वांटिटेटिव क्योंकि growth तो इसका पार्ट है ही, क्लियर, जो इसमें है वो इसमें तो है ही, लेकिन development में अपना भी कुछ अलग से है, ठीक है। Then second हम कह सकते हैं this is related to only, this is related to only physical aspects, लेकिन जो development है ये क्या है? फिजिकल प्लस मेंटल, ठीक है, फिजिकली मेंटली ग्रो करना, then emotional social development, clear. तो ये सारे क्या हैं? Development के पार्ट्स, जो हम कह सकते हैं कि growth में सिर्फ हमारा फिजिकल एस्पेक्ट की ग्रो growth होती है, लेकिन development हम कहाँ से करते हैं? फिजिकली डेवलप होते हैं, मेंटली, इमोशनली एंड सोशली हम डेवलप करते हैं। Then अब जो फिजिकल development है, क्या आपको लगता है कि एक पर्सन हमेशा बढ़ता ही चला जाता है तो उसकी हाइट का कोई मेजर कहीं पे आके रुकेगा ही नहीं? तो growth क्या है, एक टाइम पर आकर रुक जाती है, ठीक है। तो It stops at a certain age, उसको हम क्या बोलते हैं? मैच्योरिटी। जब एक पर्सन मैच्योर इनफ हो जाता है, क्लियर, तो वहाँ पर आकर उसके growth है, क्लियर, growth किसी भी तरह से हो सकती है, चाहे वो हम बोले कि हमारी हाइट में growth है, बॉडी ऑर्गन्स की है, या फिर हमारी वोकल कॉर्ड में चेंजेस हैं, क्लियर, वो सारी चीज़ें हमारी growth एक टाइम पर आकर रुक जाती है। लेकिन development एक पर्सन की कभी नहीं रुकती, ये चलती रहती है from womb to tomb, that is life long. Development क्या होती है? Life long. कोई भी लर्निंग जो हम करते हैं उसका कोई भी सीमा नहीं है, कोई भी ब्रेक नहीं आता उसमें, हम थ्रू आउट द लाइफ कुछ ना कुछ सीखते हैं और वो नेचुरली हमें किसी ना किसी तरह से इम्प्रूव करता है, चाहे वो हमारा सोशल सर्कल अच्छा हो जाए या फिर हम मेंटली ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएं, लाइफ में कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस होते हैं, तो development पर्सन की थ्रू आउट द लाइफ चलती है, लेकिन जो growth है वो एक टाइम पर आकर रुक जाती है। तो this is the main point कि पर्सन की जो growth है वो एक सर्टन पीरियड पर आकर रुक जाती है, वो उसको क्या कहते हैं? That is maturity. तो मैच्योरिटी क्या है, ये थोड़ा बायोलॉजिकली इन रिलेशन है, क्लियर। देन हम क्या कह सकते हैं कि this can be measured, growth को हम मेजर कर सकते हैं, लेकिन इसको हम मेजर नहीं कर सकते, it can only be assessed, clear. Then growth में क्या होता है, कुछ भी हम बात करते हैं that is just about getting bigger, चाहे वो हमारा फॉर एग्जांपल हमारी हाइट है, है ना, हमारा वेट है, लेकिन अगर हम development की बात करेंगे, this is talking about improvement, जिसमें हम इम्प्रूव करते हैं। वही बात, ये जो मेन पॉइंट्स हैं इसके इर्द गिर्द development का हर पॉइंट घूमता रहता है। तो इम्प्रूवमेंट चाहे हम फिजिकली कर रहे हैं, हमने जिम ज्वाइन कर लिया है ना, तो हम फिजिकली फिट हो जाएंगे, ऐसे तो नहीं है कि हमारी हाइट और बढ़ जाएगी, है ना। जब हम मैच्योरिटी लेवल पर आ चुके हैं तो उसके बाद हमारी हाइट, हमारा जो है वो नहीं बढ़ेगी, तो फिजिकली हम फिट हो जाएंगे या फिर हम मेंटली स्ट्रांग हो जाते हैं। इमोशनली जब हम काफ़ी सारे हमें इमोशनल टच मिलता है, जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो इमोशनली का हमें ज़्यादा पता लगता है। जो बच्चे न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं, ठीक है, जिस सिर्फ अपने पेरेंट्स के साथ रहते हैं, उनको इमोशनल फैक्टर उनमें इतना नहीं होता। जो बच्चे जॉइंट फैमिली में रहते हैं, ठीक है, अपने चाचा चाची के साथ, दादू दादी के साथ, या I mean to say grand parents के साथ भी रहते हैं, तो वहाँ पर इमोशनल फैक्टर ज़्यादा होता है, इमोशनली वो ज़्यादा डेवलप होते हैं, क्योंकि इतने सारे पर्सनस के साथ उनके इमोशंस जुड़े होते हैं, क्लियर। तो सोशल फैक्टर में हमारा जो सोशल सर्कल होता है, ये चीज़ें इस पर डिपेंड करती हैं। So I hope this thing is clear, ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी।
Now we will see development. देखिए growth में तो सिर्फ फिजिकल एस्पेक्ट्स जो होता है, तो अब हम development के जो बेसिकली ब्रॉड डोमेन्स हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि हमने जो डिफरेंसेस अभी डिस्कस किए हैं उन्हीं में से सारी चीज़ें ये अभी निकल कर आएंगी, तो आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। So first is physical, second is cognitive, then social and finally the fourth one is emotional domain. Clear? तो ये चार बेसिकली डोमेन्स हैं development की, चार कैटेगरीज हैं जिस तरह से एक पर्सन डेवलप कर सकता है। That is physically, cognitive means mental development, then is social development and then is emotional development. So firstly we will see physical development. Physical development जिसको हम growth भी कह सकते हैं। क्लियर? तो इसमें हमारे जो होते हैं मोटर स्किल्स, मोटर स्किल्स वो देखे जाते हैं। ये फर्दर होते हैं दो टाइप्स के। First is gross motor skills and second one is fine motor skills. Clear? तो देखिए ग्रॉस मोटर स्किल्स में क्या आ जाता है, जो लार्ज मूवमेंट्स होती हैं बॉडी की, लार्ज मूवमेंट्स। फॉर एग्जाम्पल जैसे बच्चा दौड़ना शुरू करता है, ठीक है, चलना शुरू करता है या फिर जंपिंग करता है, उसको हम बोलते हैं लार्ज मूवमेंट्स। और फाइन मूवमेंट्स में क्या होता है, लाइक इसमें स्मॉल जो मसल्स की एक्टिविटीज़ होती हैं वो क्या होती हैं फाइन मोटर स्किल्स में। सबसे पहले तो देखिए बच्चा ग्रॉस मूवमेंट्स करना स्टार्ट करता है। जैसे ही बच्चा छोटा होता है वो सबसे पहले उसका होल्ड अपनी गर्दन पर, देखिए आप अगर पकड़ेंगे ना बच्चों को तो उसकी गर्दन बिल्कुल पीछे को गिर जाएगी, तो उसका होल्ड अपनी गर्दन पर भी नहीं होता। धीरे धीरे सबसे पहले वो अपनी जो स्पाइनल कॉर्ड है उसको सेट करते, अ, करना सीखता है, फिर अपनी जो बैकबोन है उसको, फिर वो धीरे धीरे बैठना सीखता है, फिर धीरे धीरे चेयर को पकड़ के या फिर टेबल को पकड़ के चलता है, है ना, पैरों की मूवमेंट करनी स्टार्ट करता है, देन वो फाइनली चलने लगता है, फिर दौड़ने लगता है। तो सबसे पहले जो स्किल्स बच्चे की डेवलप होती हैं छोटी एज में वो होती हैं ग्रॉस मोटर स्किल्स। क्लियर? तो उसके बाद आती है फाइन मोटर स्किल्स, जो स्मॉल मसल्स की मूवमेंट जिसके साथ रिलेटेड होती है। लाइक बच्चा जब प्ले वे जाने लग जाता है तो उसको थोड़ा राइटिंग करवाने की कोशिश करते हैं, है ना, डॉटेड लाइन पर बोलते हैं बच्चे को वन लिखो, ऐसा टेढ़ा मेढ़ा लिखता है तो वो चीज़ों को पकड़ने लगता है, है ना। तो उसको फिर कलरिंग करने को बोलते हैं, शेप आपको बना दी गई है तो उसके बाहर कलर निकाल देता है बच्चा, क्योंकि वो भी सीख रहा है, उसके ये स्किल स्मॉल मसल्स में की जो मूवमेंट है वो भी डेवलप होनी स्टार्ट हुई है। आगे समझ में बात? तो इसकी एग्जाम्पल हम क्या कह सकते हैं, like dance, jump, run. Clear? ये तो हो गई हमारी ग्रॉस मोटर स्किल्स। इसमें हम कह सकते हैं राइटिंग, ड्राइंग, पेंटिंग कह सकते हैं आप। ये सारी किसके साथ रिलेटेड है हमारी स्मॉल मसल्स, क्योंकि हैंड में जो स्मॉल स्मॉल मसल्स होती हैं हमारी वो यूज होती है ना इनमें, तो इसको हम क्या बोलते हैं, फाइन मोटर स्किल्स। तो देखिए फिजिकल development में और क्या चीज़ें हमारी आ, होती हैं इसमें, इसमें आ जाती है हमारी हाइट, जो चीज़ें में चेंजेस आती हैं फिजिकल development में, है ना। तो हाइट, वे, वेट, देन वॉइस में जब बच्चा छोटा होता है उसकी आवाज़ कुछ और होती है, लेकिन कुछ एज ऐसी सर्टेन एज होती है जहाँ पे बच्चों की वोकल कॉर्ड में चेंजेस आती हैं, उनकी वॉइस में चेंजेस आती है ना। हमें लगता है कि बच्चे की आवाज़ थोड़ी मेच्योरिटी लेवल में आ गई है, मेच्योर हो गई है। देन बॉडी स्ट्रक्चर कह लो या फिर बॉडी फिजिक कह लो, उसमें चेंजेस आती हैं। Then is the motor changes, जो हमने अभी ये डिस्कस की है, मोटर चेंजेस, कि कब बच्चा क्या चीज़ करने लगता है, कौन सी हरकत करने लगता है, कब बच्चा चलने लगता है, दौड़ने लगता है। क्लियर? तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ये चाहे तो आप नोट डाउन कर लीजिए कि ग्रॉस मोटर स्किल्स कौन से होते हैं, फाइन मोटर स्किल्स कौन से होते हैं। अब जो कॉग्निटिव development है इसको हम कह सकते हैं हमारे माइंड के साथ रिलेटेड है या फिर इंटेलेक्चुअल development होती है जो। तो कॉग्निटिव development की जो थ्योरी है वो किसने दी थी? That was given by Jean पियाजेट। तो ये चीज़ क्वेश्चन फिर ये थ्योरी किसने दी है? जीन पियाजेट ने। ये पॉइंट आपने डेफिनेटली नोट करना है। अब देखिए कॉग्निटिव development में क्या होता है, हमारा माइंड क्या करता है, सोचता है। चलो जी, थिंकिंग, कौन कौन सी चीज़ें आती हैं वो हम वो सारी देखने वाले हैं। थिंकिंग, रीजनिंग, सोचना, फिर तर्क करना चीज़ों पे, देन लॉजिक, लॉजिक फॉर्मेशन, एक चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ रिलेट करके देखना, then is concept formation, language built up. समझ आ रही है चीज़ें? बिल्कुल। लॉजिक होता है कि कोई भी चीज़ों के साथ एक का लॉजिक दूसरे के साथ जुड़ता है तो चीज़ों पर हम वन बाय वन आगे के आगे प्रोसीड करते रहते हैं। फिर किसी भी चीज़ के जो कॉन्सेप्ट्स हैं, हमारे कॉन्सेप्ट कहाँ पे, हमारे माइंड में तो जनरेट होते हैं ना, वहीं पे हम चीज़ें समझते हैं। तो कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन होती है हमारी कॉग्निटिव development में, है ना। लैंग्वेज बिल्टअप, जैसे सबसे पहले तो हम लैंग्वेज अपनी बोलनी स्टार्ट करते हैं या सुननी समझनी स्टार्ट करते हैं। हमारी फैमिली में जो भी लैंग्वेज बोली जाती है, क्या वो पेरेंट्स हमें पहले सिखाते हैं कि आप ये लैंग्वेज बोलेंगे? बच्चा वही सुन सुन कर लैंग्वेज सीख जाता है। तो वो क्या होता है, लैंग्वेज बिल्टअप हो जाता है। जो हमारी मदर टंग होती है, जो फैमिली में हम लैंग्वेज यूज़ करते हैं, वही बच्चा सबसे पहले बोलना स्टार्ट करता है, है ना। तो लैंग्वेज बिल्टअप को हम अभी डिस्कस करेंगे। इसके अलावा और क्या होता है, like problem solving, Then is decision making. तो आपको क्वेश्चन क्या आ सकता है कि decision making lies under which domain of development. तो आपको चार ऑप्शंस दे दी जाएंगी, तो आपने देखना होगा कि किस चीज़ के साथ रिलेटेड है डिसीजन मेकिंग, क्या चीज़ डिसीजन बनाती है हमारा माइंड, हमारी कॉग्निटिव development होती है तो हम डिसाइड कर पाते हैं, ना हमारी सोशल development, ठीक है, ना हमारी फिजिकल development, लेकिन हमारी कॉग्निटिव development रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, डिसीजन मेकिंग के लिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए और इन सभी चीज़ों के लिए। Now next is social development. तो सोशल development क्यों चाहिए हमें, क्योंकि हम कहाँ पे रहते हैं, सोसाइटी में रहते हैं ना, तो सोसाइटी की नॉर्म्स के अकॉर्डिंग रहने के लिए सोशल development होनी बहुत ज़रूरी है। सोशल development में क्या कुछ आ जाता है, जो हमारा सोशल बिहेवियर है, घर पे हम चाहे जैसे भी हैं, लेकिन जब हम सोसाइटी में आते हैं तो हमारा बिहेवियर किस तरह का है, ठीक है। इसमें सोशल में फर्दर आ जाता है मॉरल या फिर कैरेक्टर development भी इसके अंडर ही आ जाता है। तो इसमें हम कहते हैं कि हमारी जो मॉरल वैल्यूज़ हैं वो चीज़ें किस में आती हैं, सोशल development में, क्लियर। या फिर डेवलपिंग रिलेशनशिप्स, एक दूसरे के साथ हमारा किस तरह का रिलेशन है, फ्रेंड रिलेशनशिप है या फिर हम किसी से झगड़ा करते हैं, that all is covered under social relationship. तो मॉरल के बारे में अगर पूछा जाए या कैरेक्टर, अ, development, वो किसका पार्ट है, that is the part of social development, ठीक है। तो now finally we will see the emotional development. So emotional development की अगर हम बात करें तो इसमें क्या क्वालिटीज़ आ जाती हैं, लाइक लव, रिस्पेक्ट, है ना, फियर, एंगर, ये सारी चीज़ें किस में आती हैं, इमोशनल development में। जैसे मैंने एग्जांपल ली थी कि दो सिचुएशंस हैं, एक तो है जॉइंट फैमिली, क्लियर, एक है न्यूक्लियर फैमिली, यानी कि जॉइंट फैमिली में ग्रैंड पेरेंट्स, अ, भी साथ में हैं और न्यूक्लियर फैमिली में बच्चा सिर्फ अपने मदर और फादर के साथ रह रहा है। तो इमोशनल development किस में ज़्यादा होगी, इमोशनल development जॉइंट फैमिली में जो बच्चा रहता है उसमें ज़्यादा होगी, क्योंकि उसके पास बहुत सारे मेंबर्स हैं जिसके साथ वो इमोशनली इंटरेक्ट हो सकता है और चीज़ें सीखने को मिलती हैं। जितने ज़्यादा पर्सनस हैं उतनी ज़्यादा, अ, development हम कह सकते हैं या फिर इमोशनली अटैच हो सकता है बच्चा, क्लियर। तो इसके लिए वॉटसन ने भी क्या कहा है, अकॉर्डिंग टू वॉटसन, जब एक बच्चा जन्म ले लेता है, ठीक है, आफ्टर बर्थ बच्चे में तीन तरह की फीलिंग्स आ जाती हैं, चाहे वो कितना ही छोटा है, हम कहते हैं बच्चा इन चीज़ों को समझता है, फियर, love, anger. तो ये कहा है वॉटसन ने कि ये तीन फीलिंग्स ऐसी हैं बच्चे में जो जब बच्चा बर्थ लेता है उसके बाद ये फीलिंग्स उसमें आ जाती हैं, वो समझता है इन चीज़ों को, fear, love and anger. Clear? So यहाँ पर हमारा ब्रॉड Domains of development का, अ, ये पोर्शन भी कंप्लीट होता है। और now finally we will see the stages of development, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। So first stage is prenatal stage. Prenatal stage इसको हम कहते हैं जब बच्चा कंसीव हो जाता है, ठीक है, फ्रॉम कंसीव टिल बर्थ, जब बच्चा कंसीव हो जाता है इसको गर्भावस्था भी कहते हैं, ठीक है। प्रेगनेंसी में जो टाइम पीरियड होता है प्रेगनेंसी का कंप्लीट टाइम पीरियड, उसको हम बोलते हैं प्री नेटल स्टेज। तो ये लगभग क्या होता है, इसको आप 40 वीक्स का कह सकते हैं, क्लियर। देन सेकंड होता है इन्फेंसी पीरियड, जब बच्चा होता है 0 टू 2 इयर्स का, यानी कि बर्थ लेने के बाद से 2 साल तक का जो टाइम पीरियड होता है उसको हम कहते हैं इन्फेंसी पीरियड। इनको हम देखिए वन बाय वन डिटेल में डिस्कस करेंगे। Then is the childhood. Childhood का टाइम पीरियड होता है 2 टू 12 ईयर्स का। ये फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, early childhood and later childhood. तो ये भी हम, अ, आने वाली ट-, अ, वीडियो में देखेंगे चाइल्डहुड में। Then finally the fourth stage is adolescence. Adolescence का जो टाइम पीरियड होता है that is from 12 to 19 years of age. Clear? तो ये चार स्टेजेस बेसिकली होती हैं। अगर हम चाइल्ड development की बात करें जनरली, तो जनरल स्टेजेस यही चार होती हैं। इनमें फर्दर हम कर सकते हैं लाइक चाइल्डहुड में early childhood, then later childhood, फिर adolescence के बाद हम बात कर रहे हैं चाइल्ड development की, अदरवाइज इसके बाद फिर, अ, ओल्ड एज भी आ जाती है। क्लियर? हम वो चीज़ें नहीं देख रहे हैं, हम बात कर रहे हैं चाइल्ड development की, तो उसमें ये चार स्टेजेस आएंगी। अब हम सबसे पहले देखते हैं प्री नेटल स्टेज। सबसे पहले तो देखिए प्री नेटल स्टेज 40 वीक्स, इसको आप टाइम पीरियड देखिए किस तरह से आपने देखना है इसको, या तो 40 वीक्स कह सकते हैं या फिर 280 डेज, क्लियर, 280 डेज, या फिर आप इसको 9 मंथ्स 10 डेज। तो तीनों तरह से हम क्या कह सकते हैं कि प्री नेटल जो पीरियड होता है वो कितनी देर का होता है, वो 40 वीक्स का होता है या फिर वो 280 डेज का होता है या फिर वो 9 महीने और 10 दिन का होता है। क्लियर? इसको हम क्या कहते हैं, फ्रॉम कंसीव टिल बर्थ, ठीक है।
गर्भावस्था भी इसको कह देते हैं हिंदी में। जितना टाइम प्रेगनेंसी पीरियड होता है उसको हम कहते हैं प्री नेटल स्टेज। अब देखिए जो बच्चे की फिजिकल development में, अ, development है, हमने ग्रो उसमें बात की थी डोमेन्स में, फिजिकल development होती है ना बच्चे की, और जब बच्चा जन्म लेता है वो कंप्लीटली एक फिजिकली डेवलप होकर बर्थ लेता है। क्लियर? तो ये है प्री नेटल स्टेज के बारे में। Now we will see the infancy stage. So infancy stage जो होती है that is from 0 to 2 years. हम 0 क्यों कहते हैं? क्योंकि ये टाइम क्या है, इसको आप कह लीजिए चाहे birth, after birth till 2 years of age, जब तक बच्चा 2 साल का हो जाता है उसको हम कहते हैं इन्फेंसी टाइम पीरियड। और एक ही टॉय एज कौन से स्टेज को कहा जाता है development की, that is infancy, क्योंकि जब तक बच्चा 2 साल का होता है वो जनरली टॉयज़ के साथ खेलता है। क्लियर? वो कोई पढ़ाई नहीं करता, कहीं स्कूल नहीं जाता, तो उसको टॉय एज भी हम कहते हैं। और इसमें देखिए जो हमने डोमेन्स बात की थी, फिजिकल development कहाँ से स्टार्ट होती है हमारी प्री नेटल स्टेज से, यानी कि गर्भावस्था से। अब देखिए अगर हम बात करें लेटर चाइल्डहुड की, तो इनको अगर हम पढ़ाने की कोशिश करें, पढ़ाएंगे किस, अगर हम इंडक्टिव डिडक्टिव मेथड से इनको नहीं पढ़ा सकते, हम इनको किस मेथड से पढ़ाएंगे, इंडक्टिव मेथड से। तो कौन सा टीचिंग मेथड यूज होता है लेटर चाइल्डहुड के बच्चों को पढ़ाने के लिए, that is inductive teaching method. ठीक है, डिडक्टिव नहीं यूज कर सकते हम। क्लियर है? तो ये पॉइंट देखिए, अर्ली चाइल्डहुड को क्या बोलते हैं, प्ले एज बोलते हैं, प्री लॉजिक एज बोलते हैं, प्री स्कूल, प्री गैंग, तो सारा ये प्री है और प्ले एज। क्लियर? तो इसमें कोई जेंडर कॉन्शियसनेस नहीं होती, लेकिन जो स्कूल टाइम का एज है, जब बच्चा स्कूल जाना स्टार्ट करता है, है ना, L K G, U K G, class 1, class 2, तो वो क्या होती है, लेटर चाइल्डहुड एज, जहाँ पे स्कूल, अ, इसको स्कूल एज बोल देते हैं या फिर गैंग एज बोलते हैं। बच्चा लॉजिक्स जनरेट करने लगता है, जो भी चीज़ें टीचर्स करवाते हैं या फिर वो अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस करते हैं, तो लॉजिक बिल्डअप उनका स्टार्ट हो जाता है, तो जेंडर कॉन्शियसनेस उनमें आ जाती है इस एज पर। क्लियर है ये चीज़? And now finally we will see the adolescence period. So adolescence her person की लाइफ की बहुत ज़्यादा, अ, इंपॉर्टेंट स्टेज होती है, क्योंकि यहाँ पर आकर बच्चा इतना एग्रेसिव हो जाता है, एकदम से अपनी लाइफ को पूरा एंजॉय करने की कोशिश करता है, कभी बिल्कुल डीमोरलाइज हो जाता है। अप्स एंड डाउन्स लाइफ में जो बच्चा बहुत ज़्यादा फेस करता है, है ना, इमोशनली कह लीजिए, वो कब होता है, adolescence पीरियड में। तो ये, अ, होता है Twelve to nineteen years of age. Clear? Adolescence का टाइम पीरियड क्या है? जब बच्चा बारह साल से लेकर उन्नीस साल तक का है तो उसको हम क्या बोलते हैं? Adolescence टाइम पीरियड। और ये कब होता है? चाइल्डहुड के बाद और एडल्टहुड से पहले। तो देखिए, अगर हम चाइल्ड development की बात करें तो हम adolescence तक की बात करेंगे, लेकिन अगर हम development स्टेजेस देखें अदरवाइज तो इसके बाद adolescence के बाद आएगी एडल्टहुड, क्लियर, फिर इसके बाद ओल्ड एज भी आ जाएगी। हम लेकिन चाइल्ड development की बात कर रहे हैं तो adolescence पीरियड क्या होता है, इसको हम कह सकते हैं बहुत ही एग्रेसिव। देखिए टीनेज बोला जाता है ना, जो एडोलसेंट्स होते हैं, किशोरावस्था बोलते हैं, टीनेज, जो टीनेज वर्ड है ये भी एक यूरोपियन साइकोलॉजिस्ट ने, ने दिया था। तो देखिए स्टैनले हॉल इसके लिए क्या कहते हैं, स्टैनले हॉल ने बहुत अच्छी बात कही है। Adolescence क्या है? एक पीरियड है, a period of great stress and strain, storm and strife, यानी कि एकदम से हमारी ज़िंदगी में भूचाल आ जाता है, है ना, और एकदम से इतना ज़्यादा हम स्ट्रेस ले लेते हैं, किस बात पर कि मेरा फ्रेंड मेरा फ्रेंड नहीं रहा, वो किसी और का फ्रेंड हो गया, है ना, इतनी सी बात पर दिमाग में भूचाल मच जाता है ना। तो ये बहुत, इसको हम कह सकते हैं कि रिस्की, रिस्की एज है। बच्चे बहुत कॉन्शियस हो जाते हैं। कॉन्शियसनेस कहाँ पे होती है? बिल्कुल पीक लेवल पर, है ना, एग्रेसिव नेचर हो जाती है उनकी। एकदम से कोई भी बात पे डिसीजन ले लेते हैं या फिर एकदम से किसी भी चीज़ के लिए स्टैंड ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा डेयरिंग हो जाते हैं, हम कह सकते हैं डेयरिंग। और ये टाइम ऐसा होता है जहाँ पर बच्चों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसको रिस्की एज कहा गया है। अगर बच्चा गलत कंपनी में चला गया, कुछ बैड हैबिट्स में डल गया, तो उसको बाहर निकालना मुश्किल है। तो पेरेंट्स की गाइडेंस, टीचर्स की गाइडेंस, ठीक है, बच्चों की काउंसलिंग होती है, जो मोटिवेशनल लेक्चर्स होते हैं, वोकेशनल लेक्चर्स होते हैं, वो इस टाइम पर बच्चों को देने बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि वो अपनी जो ये टाइम पीरियड है वो अच्छे से निकाल लें, एडल्टहुड में अच्छे से एंटर कर जाएं और वो बिगड़े नहीं, है ना। तो बिगड़ने से आप जानते हैं क्या मीनिंग है कि वो बुरी संगति में ना पड़े, कोई बैड हैबिट्स उनको ना पड़े, क्लियर। तो adolescence, किशोरा अवस्था बहुत ही रिस्की एज होती है। इसको, इसमें कॉन्शियसनेस बच्चे ज़्यादा होते हैं, कॉन्शियस बहुत ज़्यादा होते हैं चीज़ों को लेकर, एग्रेसिव होते हैं। किसी एक बच्चे ने नई ड्रेस डाल ली, कोई नया ट्रेंड चल पड़ा मूवीज़ में, तो हमने भी बिल्कुल वही करना है, कॉपी करना है उसको। तो ये क्या एडल्टहुड में आकर ये चीज़ें होती हैं? ये adolescence में होती हैं, है ना। क्लियर है ये चीज़? इसके साथ ही हमने एक पॉइंट मिस कर दिया था, दैट इज ग्रुपिज्म। बच्चे ग्रुप्स में रहना सीख जाते हैं, उनको अटेंशन चाहिए होती है। कुछ एक्टि-, ऐसी एक्टिविटीज़ करेंगे कि वो चाहते हैं कि बच्चों की या फिर दूसरों की अटेंशन हम पे पड़े, है ना। अटेंशन के साथ साथ क्या होती है? अट्रैक्शन होती है।
होती है कि नहीं होती है? अट्रैक्शन इसी एज पर सबसे पहले होती है। And then consciousness about the gender, about the sex, वो इनमें बहुत ज़्यादा होती है adolescence की एज में। लव अफेक्शन कह सकते हैं, या फिर जो ओल्ड बिलीव्स होती हैं उनको बच्चा वॉयलेट करने लग जाता है। कोई पेरेंट्स उसको कुछ बात समझाने लगते हैं कि मम्मा आप छोड़ दो, पापा आप छोड़ दो, ये बातें मुझे मत समझाओ, अब मैं बड़ा हो चुका हूँ। लेकिन वो इस टाइम पे होता है कि ना तो वो बड़ा है और ना ही वो छोटा। तो ये टाइम पीरियड इसीलिए काफ़ी रिस्की होता है और इम्पोर्टेंट भी होता है हर बच्चे की लाइफ में। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा ये stages of development का क्वेश्चन, सॉरी टॉपिक भी होता है complete.
So friends, in next session हम डिस्कस करेंगे principles of development और उस पर एक बड़ा क्वेश्चन भी आता है सिर्फ principles of development पर। सो, अगर आपको ये सेशन हेल्पफुल रहा हो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और आने वाले सेशंस बिल्कुल भी मिस मत करें क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले सेशन में। Till then keep watching friends.